Hello friends, welcome back to my channel Beauty with Rashmi. आज मैं आपको ग्लोई मेकअप दिखाऊंगी। ये Rakshabandhan ग्लोई मेकअप है। इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्किन केयर करेंगे। स्किन केयर करने के लिए होममेड रोज़ वाटर का मैं यूज़ कर रही हूँ पूरे फेस को टोनिंग करने के लिए। अगर ये रोज़ वाटर आपने नहीं देखा कैसे बनाया जाता तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। मैंने फेस को टोनिंग कर ली है। अब मैं इस रोज़ वाटर को अपने फेस पे सुखा लूँगी। सूख जाने के बाद हम ये गुड वाइब्स का rose hip radiance glow face serum की टू ड्रॉप्स लेंगे अपने फेस को मॉइस्चराइज करने। Lakme expert sun expert S P F twenty four sunscreen लेंगे, वो पूरे फेस पे लगा लेंगे। समर सीजन में ये ज़रूरी है। प्राइमर के लिए मैं एलोवेरा प्राइमर लूँगी, पतंजलि एलोवेरा प्राइमर। इसकी वन ड्रॉप लेके डॉट डॉट करके पूरे फेस पे लगा लूँगी। इससे ओपन पोर्स बंद हो जाते हैं और हमारा मेकअप फ्लॉलेस लगता है। अच्छे से पूरे फेस पे स्प्रेड करके लगा लीजिए। अब मैं कंसीलर के लिए डार्लिंग आइज बेला की कंसीलर स्टिक ले रही हूँ। इससे मैं अपने आई एरिया को हाईलाइट करूँगी। मेरी अंडर आइज़ थोड़ी सी डल है, इसीलिए मैं इसका यूज कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये आई एरिया को अच्छा एक लुक दे देती है और हाईलाइट एरिया को हाईलाइट करने के लिए भी मैं इसका यूज करूँगी। अब मैं अपनी फिंगर की हेल्प से स्प्रेड कर लूँगी अच्छे से। ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने फेस को, अपने मेकअप को ब्लेंड नहीं करेंगे तो आपका मेकअप थोड़ी देर में काला हो जाएगा। तो अच्छे से आप ब्लेंड कीजिए। इसके बाद original Pond's white beauty B B plus shade number zero one original S P F thirty P A plus plus instant spot coverage देने वाली, ये नेचुरल ग्लो देने वाली इस पॉन्ड्स की क्रीम का मैंने यूज किया है। मैंने कोई फाउंडेशन नहीं लिया है, मैंने सिर्फ बीबी क्रीम से पूरा मेकअप किया है। तो इसको मैंने डॉट डॉट में पूरे फेस पे लगाने के बाद में अब मैं इसको हाथ फिंगर से स्प्रेड कर रही हूँ। अब मैं फिंगर की हेल्प से ही इसको ब्लेंड कर लूँगी। पूरे इक्वल अमाउंट में आपको ब्लेंड करें। तो आप देख सकते हैं फेस पे ब्लेंड कर ली है मैंने अच्छे से। ये ईज़िली ब्लेंड हो जाती है, इसमें किसी ब्यूटी ब्लेंडर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब मैं लैक्मे की लिप बाम लगा रही हूँ।
लिप्स को मॉइस्चराइज़ करने के लिए। और इसके बाद मैं कॉम्पैक्ट से इस आ, अपने बेस को सेट कर लूँगी। अगर आ, समर सीजन है तो अब हमें ज़रूरत पड़ती है बेस को सेट करने की, और अगर विंटर हो तो इसको ऐसे ही लगा के आप मेकअप कर सकते हो। तो अच्छी तरीके से मैंने अपने मेकअप को सेट कर लिया है। इसके बाद मैं हिलरी रोंडा की पैलेट से ब्लैक न्यूड शेड लेके अपनी आईब्रो को फिल कर लूँगी। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। मुझे किसी आईब्रो पेंसिल से आईब्रो फिल करना नहीं अच्छा लगता। मुझे ब्रश की हेल्प से पाउडर शेड अच्छे लगते हैं आईब्रोज़ को फिल करने के लिए। तो आप दोनों आईब्रो में फ़र्क देख सकते हैं। अब मैंने दोनों आईब्रो को फिल कर लिया है। अब मैं इस टूल की हेल्प से इसको कम कर लूँगी, क्योंकि जो भी कोई एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होगा वो निकल जाएगा और दोनों आईब्रो इक्वल लगेंगी। अब मैं एक न्यूड शेड लेके अपनी आईब्रो को डिफाइन कर रही हूँ। इसको डिफाइन कर लेना है, इससे लुक अच्छा लगता है, आईब्रो डिफाइन लगती हैं। तो मैंने इसको डिफाइन कर लिया है। अब इसके बाद में मैं एक न्यूड शेड लेके अपनी पूरी आईलिड पे स्प्रेड करूँगी अपनी आई को वेस्ट देने के लिए। अपनी आई को वेस्ट देने के लिए आप किसी भी न्यूड शेड का यूज़ कर सकते हैं, कंसीलर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे कंसीलर का यूज नहीं किया है। मैंने एक लाइट न्यूड शेड का यूज किया है। अच्छे से मैं इसको पूरी आई पे स्प्रेड कर लूँगी। इसके बाद yellow tone, yellow golden tone का ये आई शेडो है, इससे मैं इनर कॉर्नर पे हाफ हाफ आईलिड पे स्प्रेड कर लूँगी। इसके बाद मैंने warm peach and light peach colour को मिक्स करके अपनी ड्रेस की मैचिंग का कलर मैंने बना के लगाया है। आप देख सकते हो मेरे आई का लुक कितना अच्छा लग रहा है। एक ये लाइट मेकअप भी हो जाता है और ये क्विक मेकअप भी हो जाता है। इसको आप एक बार करके देखिए। मैं दूसरी आइज में फिंगर से करके दिखाती हूँ। एक में मैंने ब्रश से किया है, दूसरी आइज़ पे मैं फिंगर से कर रही हूँ। अगर जिसके पास ब्रश नहीं है वो अपनी फिंगर से भी अपना आई मेकअप कर सकता है। तो अच्छे से अपनी फिंगर की हेल्प से न्यूड शेड को स्प्रेड कर लीजिए फुल आईलिड पे।
देखिए, और अच्छे अच्छे से ब्लेंड करो जब तक आपको अपना कलर नहीं मिल जाता है। जितना आपको लेना है, जितना आपको हल्का लाइट या डार्क जैसा भी आपको मेकअप करना है आप उतना ही प्रोडक्ट लें। इसके बाद में येलो येलो टोन का जो गोल्डन शेड है वो मैंने लिया है। अब इसके बाद मैंने वही peach, warm peach and light peach को लेके आउटर एरिया पे लगा रही हूँ। ये मेकअप बहुत अच्छा लगता है, आइज़ का सिंपल और क्विक होने वाला मेकअप है ये। आप देख सकते हैं दोनों आइज़ पे, दोनों आइज़ को मैंने, एक में मैंने ब्रश से किया था, एक में मैंने फिंगर की हेल्प से किया था, दोनों एक सी लग रही हैं। अब इसके बाद मैंने एक डार्क ब्राउन शेड लेके अपनी इंक्रीज लाइंस को हाईलाइट कर रही हूँ। अपनी इंक्रीज लाइन पे को मतलब हाईलाइट करने के लिए मैं इस शेड का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके बाद मैं काजल लगा रही हूँ। जी हाँ, मैंने आईलाइनर मैं आज नहीं लगाऊंगी, सिर्फ काजल लगाऊंगी। और ये ब्लू हेवन का काजल है, stick kajal, lower and upper eyelashes पे लगा लूँगी। अच्छे से लगाना है क्योंकि हम आईलाइनर नहीं लगा रहे हैं, तो काजल को अच्छे से लगाना है। तो मैंने दोनों लगा लिए हैं आईज़ में, देख सकते हैं आप। अब इसके बाद हम एक ब्रश की हेल्प से इसको मर्ज कर लेंगे। जो भी काजल का प्रोडक्ट एक्स्ट्रा होगा वो मर्ज हो जाएगा और हमारी आँखों में एक नया लुक दे दे देगा। तो देख लीजिए आप, मैंने दोनों आँखों को मर्ज कर लिया है। इसके बाद जो हमने एक डार्क ब्राउन शेड को इंक्रीज लाइन में लगाया था, उसी डार्क ब्राउन शेड को मैं इस काजल के नीचे मर्ज कर लूँगी। इससे मेरा काजल लॉन्ग लास्टिंग भी होगा और स्टे भी करेगा और ये फैलेगा भी नहीं। चाहे आप किसी लोकल काजल का भी यूज कर सकते हो। इसके बाद मैं मस्कारा को मस्कारा लगा लूँगी। अपर लेसेस में मस्कारा लगा लें। तो आप देख सकते हो मैंने मस्कारा लगा लिया है। मैं कंटूरिंग करूँगी। कंटूरिंग करने के लिए पाउडर कंटूर का यूज़ किया है मैंने। इसके बाद मैं ब्लश लगाऊंगी। तो आप देखिए मैंने ब्लश लगा लिया है।
लाइट ब्लश लगाना है अच्छे से। इसके बाद में हाइलाइटर से हाईलाइट कर लीजिए। हाइलाइटर से फेस को एक ग्लो मिल जाता है, अच्छा नेचुरल सा, और मेकअप ग्लोई ग्लोई लगने लगता है। और हाइलाइटर लगाने से एक और फ़ायदा होता है कि हमें किसी भी ग्लोई मेकअप प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आपने दोनों चीक्स पे मेरे फ़र्क देखा, एक पे मैंने हाइलाइटर लगाया था और एक पे नहीं लगाया था। अब मैं दोनों पे हाइलाइटर लगा लूँगी। हाइलाइटर लगाने से बहुत अच्छा एक ग्लो आ जाता है फेस पे, एक मेकअप को बहुत अच्छा सा लुक मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं मेरा फेस कितना ग्लोई ग्लोई लगने लगा है। तो इस तरीके से आप Rakshabandhan पे मेकअप कर सकते हैं। इजी मेकअप है, कोई ज़्यादा प्रोडक्ट का यूज़ मैंने। और मेरी नाक थोड़ी सी मोटी लग रही थी, जिसको मैंने पाउडर कंटूर से कंटूर कर लिया है। तो अब आप फ़र्क देख सकते हैं। पाउडर कंटूर का एक और अच्छा यूज होता है कि ये हमारे मेकअप को पैची नहीं होने देता है, केकी भी नहीं होने देता है। अब हम लिपस्टिक लगा लेंगे। आप ड्रेस के मैचिंग की लिपस्टिक लगा सकते हैं या आप एक कोई न्यूड शेड का भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी ड्रेस से मैचिंग की लिपस्टिक लगा रही हूँ, पीच कलर की। इस लिपस्टिक को अगर एक नया लुक देना है तो ये एक मेकअप हैक्स है। इसको नया लुक देने के लिए मैंने गोल्डन शेड लिया है और अपने लिप के सेंटर में लगा लिया। इससे लिपस्टिक लॉन्ग स्टे करती है। अगर आपके पास कोई लोकल लिपस्टिक है तो भी आप इस हैक्स को यूज कर सकते हैं। लोकल लिपस्टिक अगर आप लगाते हैं और वो थोड़ी देर में निकल जाती है कुछ भी खाने पीने से, तो आप इस तरीके का ये हैक्स अपना सकते हैं और अपनी लिपस्टिक को लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं। तो अब मैं आप इस मेकअप के साथ में ऐसे ओपन हेयर भी कर सकते हैं। अब मैंने ज्वेलरी डाल ली है। आप चाहो तो इसे छोटी ज्वेलरी भी डालना चाहो तो डाल सकते हो। इसके बाद मुझे खुले हुए बाल पसंद नहीं है तो मैं इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करके टक कर लूँगी। ऐसे फिंगर की हेल्प से इसको ट्विस्ट करते जाइए, ट्विस्ट कीजिए।
और मेरे थोड़े लॉन्ग हेयर हैं तो मुझे खुले हुए हेयर बिल्कुल अच्छे नहीं लगते और मुझे अपने चेहरे पे <laughs> आते हुए अच्छे नहीं लगते हेयर, तो मैं इसको ऐसे ट्विस्ट करके टिकटॉक पिन से टक कर दूँगी। और अगर आप चाहो तो एक तरफ ही करो, लेकिन मैं दोनों तरफ से करूँगी। मुझे दोनों तरफ करने से लुक अच्छा लगता है, क्योंकि अगर मैं इधर से नहीं करूँगी तो मेरे इधर के हेयर मेरे मुंह पे आ जाएंगे, मेरे फेस पे, वो मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। तो ऐसे इस टाइप से आप एक इजी हेयर लुक भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मेरा फाइनल लुक है। अगर Rakshabandhan पे टीनेजर इस मेकअप को करते हैं
तो आप घड़ी और ब्रेसलेट भी डाल सकते हैं।
और अगर नई दुल्हन इस मेकअप को अचीव करती है तो बस बिंदी और सिंदूर लगा सकते हैं इसमें और फाइनल लुक बन जाएगा। अगर मेरा रक्षाबंधन लुक आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.